नमस्कार दोस्तों, दो अच्छे आइडिया देना चाहता हूँ मैं यूथ को, अगर समझ में आए तो आप बताना, ठीक है। Be very politically aware, it has become very very important and don't stop at that. कहीं भी आपको अच्छा लगे कोई भी पार्टी, कोई भी पार्टी की विचारधारा या कुछ भी, तो start becoming political now, it is high time and आपकी ज़रूरत है। मैं आपको बता रहा हूँ कैसे, जो मुझे सुन रहे हैं, टेक्निकल सेवी होता चला जाएगा पॉलिटिकल जो एरिया, बहुत स्मार्ट उस तरह के जो यंगस्टर्स दिखते हैं ना, रन ऑफ the mill बढ़िया वाले जो ऑफिसेज में, ऐसे लोग पॉलिटिक्स में आ चुके हैं बैक एंड में। ज्वाइन द पॉलिटिक्स का बैक एंड। मैं यहाँ पे वो हमारा नेता कैसा हो, जय हो, और वो धक्के खाने के लिए, रैली फैली करने के लिए कार्यकर्ता करके भाई साहब ने वोट दे, तो वो नहीं, और भी बहुत कुछ है मैं बताना चाह रहा हूँ। एंड ये होना पड़ेगा एंड बहुत लोग हो रहे हैं और बहुत फ़ायदा उठा रहे हैं और बहुत पैसा है इसमें। पॉलिटिकल पार्टी के साथ कोई पैसे की कमी नहीं है। ये मैं एम्प्लॉयमेंट की चीज़ बता रहा हूँ और एक तरह से पॉलिटिकली अवेयर अगर आप हैं, मुद्दों को समझ सकते हैं, समझा सकते हैं। जैसे मान लो मैं तो बहुत और काम कर रहा हूँ, पर मेरा पॉलिटिकल अवेयरनेस बहुत अच्छा है, मैं किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को किसी भी लेवल पे आराम से ज्वाइन कर सकता हूँ, कि उनके लिए मैं बैटिंग कर सकता हूँ, कोई इसी के लिए कर सकता हूँ, उसकी तारीफ़ कर दूंगा, दूसरा खराब, वो अलग बात है। I have chosen to you know pick and choose my this thing, कभी कर दी, कभी इसकी कर दी, इसको सिखा दिया इसको, तो मैं इंडिपेंडेंट करके अपने जोन में मैं भी पैसे ही कमा रहा हूँ, ठीक है। बट मैं कह रहा हूँ कि ये पॉलिटिकल चैनल जैसे खोला है, है तो भैया स्कोप है एंड अनलिमिटेड अपॉर्चुनिटी है ये। एंड यहाँ पर आके सिर्फ ओ छी छी तुम तो व्यूज़ के लिए, अरे ये ऐसे ही डर्टी मत समझो पॉलिटिक्स को, हमें ही ठीक करनी है। मैं यहाँ के इतने वीडियोस ऑलमोस्ट आप डेली देख लेते होंगे, ये किस लिए बना रहा हूँ, ताकि सोच के लेवल पे इंडिया की तरक्की हो सके। इसीलिए अगर आप कोई सी भी पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन करोगे, अगर आप यंगस्टर्स हैं, और यंगस्टर्स नहीं भी हैं भाई, 45-50 वाले भी हैं, आप तो और वेले हो सकते हैं, रिटायर्ड वाले भी, please come and have an opinion and get into it. Don't get into this hate wait वाला थिंग कि मैं वो ख़राब ये ख़राब, जो वो वैसे नहीं, आपको प्रैग्मेटिक होके उनको वो टाइट करना है कि पॉलिटिकल पार्टी को कि ये बदतमीजी मत कर, ऐसे मत कर, ये ख़राब हो रहा है, ये ठीक हो रहा है। तो एक मॉरल वाला अच्छा काम भी कर सकते हो। ज़रूरी नहीं पॉलिटिक्स में सारे गंदे काम ही होते हैं भैया, उनको भी तो सुनना है ना। नो पॉलिटिकल लीडर वांट्स अपने नीचे मूर्ख लोग। अब मूर्ख जुड़ जाते हैं तो उससे दूर नहीं हो जाते कि यार ये भी वोट बैंक है कैसे, but they are looking for young men and women who are intelligent, who can articulate their thoughts well, who can be of help to them and उनको लिख सकते हैं। मतलब ऐसा हाल और अभाव हो गया है कि हाल ही में एक ट्वीट था प्रधानमंत्री जी का, और वो कुछ लिख रहे थे विराट कोहली या किसी के लिए, वो पता चला एआई से उठाया हुआ था। अब यानी जो उस लेवल पे भी मदद कर रहा है उसका टैलेंट का अभाव भी देख लो। तो यहाँ पे <laughs> मैं शीर्ष नेता के लिए नहीं बोल रहा, बट मैं कह रहा हूँ टैलेंट का अभाव देख लो कि नहीं है, और वहाँ तो टैलेंट अल्टीमेट होना चाहिए। तो if you have talent there are people, ये वैकेंसी निकलेगी नहीं, ये हिडन जॉब मार्केट है, ये एक्स, ये घुस के आपको ढूंढना पड़ेगा। एंड इसमें जेन्युइन अर्निंग्स हैं, अच्छी अर्निंग्स हैं, मज़ा आता है। एक्चुअली आपको ऐसा लगेगा कि आप देश में कुछ डिफरेंस ला रहे हैं। एंड पॉजिटिव में मैं बोल रहा हूँ, मैं यहाँ अच्छा काम करने के लिए प्रोत्साहित कर रहा हूँ। मैं यहाँ के यहाँ पे साठ गांठ करने के लिए और वो वाली पॉलिटिक्स के लिए नहीं बोल रहा। वो पॉलिटिक्स तो चल ही रही है, उसमें शायद आपको घुसेड़ा भी नहीं जाएगा, क्योंकि वो जात पात धर्म और कौन तू किसका और ऐसा वो अलग ही वहाँ वैकेंसी नहीं है। लेकिन इन लोगों को इस स्पेस में, क्योंकि सारा काम अब हमारे जैसा भी तो आ गए हैं ना यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ के हम तो सब बता देते हैं, तो अब वो पुराना बेवकूफ़ाना नहीं चल पाएगा। इनको जेन्युइन पीपल चाहिए जो टेक सेवी भी हैं, जो यूथ को समझते हैं, जो आज के लोगों को और आज के मुद्दों को समझते हैं, क्योंकि पॉलिटिकल पार्टीज़ में है ही नहीं। उस कार्यकर्ता का वो क्या करेगा जो मतलब जिसे कहते हैं तमीज़ ही नहीं है, कोई भाषा में कम्युनिकेशन नहीं कर सकता, सिर्फ वो कह सकता है जय हो, तो वो देखने में वैसा नहीं लग रहा कि पचास वोट ला सकता है। इनफैक्ट ऐसे बहुत कार्यकर्ता हैं और नेताओं के ऐसे चमचे हैं जो नेताओं को खुद पता है कि इनकी शक्ल देख के हमारे वोटर भाग जाएंगे, ऐसे भी, और वो चिपटे रहते हैं। एंड अब ये नेता ऐसे लोगों को दूर करने लग गए हैं, ये भी एक ब्रेकिंग न्यूज़ बता रहा हूँ। तो एक हाई टाइम है, आप सब लोगों के लिए मौका है और ब्लू ओशन अपॉर्चुनिटी है भाई, बहुत वैकेंसीज हैं यहाँ पे। पा-, पार्टी अपनी मर्जी पकड़ लो, मैं यहाँ को इन्फ्लुएंस नहीं कर रहा। पार्टी अब देख लो कि कौन सी ज़्यादा अमीर पार्टी है तो वहाँ ज़्यादा पैसा मिलेगा, ठीक है। <laughs> तो नहीं तो पर आइडियोलॉजी भी कुछ चीज़ होती है। आइडियोलॉजी में क्या है कि जी आप अगर अच्छा काम करना चाहते हैं तो कोई पॉलिटिकल पार्टी मुंह पे या वैसे कोई गलत काम नहीं करती है, आप इसलिए कोई भी पार्टी ज्वाइन करके अच्छा काम कर सकते हो वहाँ पे, ये भी मैं बता रहा हूँ। ज़रूरी नहीं है कि नहीं मतलब मेरे को यहीं अच्छा काम होगा, कहीं भी अच्छा काम, हर पार्टी में अच्छे लोगों की ज़रूरत है और पार्टी वालों को भी पता है हमें अच्छे जेन्युइन लोग चाहिए। तो कोई सी पार्टी आपके पापा मम्मी अलाउ कर दें <laughs> या आपका मन करे या आपको अपॉर्चुनिटी मिल जाए तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। मैंने बहुत लोगों को देखा है एक पार्टी के लिए काम करते हैं, वोट दूसरों को दूसरे को करते हैं। कि मैं पूछता हूँ यार ऐसे कैसे, कहते हैं गुरुजी ये तो प्रोफेशन है, ज़रूरी थोड़ा ना कि आप जिस कंपनी में एसी की कंपनी है और उसमें काम करते हैं तो एसी भी उसी का ही खरीदेंगे, या टीवी जिस कंपनी में आप काम करते हैं टीवी बेचती है तो टीवी उसी का खरीदेंगे, या mobile phone. You can always work in you know one mobile phone and this thing. And कई मैंने तो बहुत लोगों को देखा है जो एक सिम कार्ड वाली कंपनी में काम करते हैं और दूसरी कंपनी का भी सिम रखते हैं अपना प्राइवेट वाला, सरकार वो जो ऑफिशियल वाला तो उसी का रखना पड़ता है। तो it is okay. बहुत मारुति की इससे ज़्यादा क्या होगा, मारुति की अठारह सेक्टर में गुड़गांव के अंदर फैक्ट्री है, तो वहाँ उनके मुलाजिम रोज़ आते हैं काम करने के लिए, तो बाहर गाड़ियाँ भी पार्क करते हैं और अंदर मारुति में जाके काम करते हैं। तो क्या उनकी सारी गाड़ियाँ मारुति की हैं? एक दिन मैंने, आप बोलोगे तू बड़ा वेला है, ठीक है, मैंने एक दिन आधा घंटा निकाल कर सिर्फ यही चेक टेस्ट किया, चल कर काउंट करके कि रफली कितनी कार्स हैं, मतलब पूरी तो नहीं कर पाया इतनी देर में भी, लेकिन वो है ना कि चावल चखने के लिए, कि एक बार देखने के लिए कि भी ये सारे मारुति में काम करते हैं तो आइडियली सारी गाड़ियाँ मारुति की होनी चाहिए, पर नहीं थी। मतलब you will be surprise to know seventy seventy five percent cars was non Maruti cars and they were working in Maruti, which is okay, ठीक है, ठीक है। तो ये this is this is how I am telling you. काम करो आप, ज़रूरी थोड़ा जिस होटल में खाना बनाते हो वहीं खाना खाओगे। बहुत शेफ्स को जानता हूँ मैं, फूडी हूँ मैं, ठीक है, बड़े बड़े शेफों से यारी दोस्ती है, तो घर में आके खाना खा, खुद वाइफ के हाथ का खाते हैं। मैं कहता यार कभी तू ही बना दे, करते हैं यार वहाँ आके खा लिया कर, घर में नहीं मन करता तो कहीं नहीं खाते। मैं कहता तू वहाँ खा के, मैं, मैं अगर मेरे को ऐसा लगता है कि अगर मैं शेफ़ होता कि मैं फूडी तो हूँ, तो मैं अपने वहीं खाता, मतलब घर में क्या था। पर भाई कई लोग ऐसे जब वो एक्चुअल में बन जाते हैं तो फिर वो ऐसे करके आते हैं। तो that's what I am saying, it's a big opportunity. Politic aware होना तो ज़रूर है ही है, ये काम तो है ही है। जब आप पॉलिटिकली अवेयर होंगे तभी जनरल नॉलेज बढ़ेगी। इस चैनल को मैं पैसे का माध्यम बनाना चाहता हूँ आप लोगों के लिए। यहाँ का आप ऐसे मत करो, मेरे हर चैनल, मेरे पांच चैनल, हर चैनल में ऑडियंस का लाइफ में ऊपर ले जाना है। ये नहीं कि आया जाके कुछ कर दिया। यहाँ पे वाई are you, जो मैं बातें बता रहा हूँ, आइडियोलॉजी इधर उधर, ये अच्छा खराब, बताने का तरीका, सोचना, देश का भला, जनता का भला, लॉजिक बात करना, इसको अब्जॉर्ब करो और ज्वाइन करो। मेरे पास तो ऑफर रहते पर नहीं जाता, इंडिपेंडेंस चली जाएगी ना मेरे को पचास काम और करने। फिर दिक्कत क्या होती है कि भाई अगर किसी को ज्वाइन कर लिया, उससे पैसे कर ले लिए, तो एक दिक्कत तो है कि उसी के गुणगान गाने पड़ेंगे ना, फिर आप, ये दिक्कत हो जाती है, फिर उसी को ही बताना पड़ेगा क्या करना है, तो वो बड़ा स्ट्रेस का इशू हो जाता है for a person at my stage, ठीक है। तो मैं तो चाहता हूँ कि मैं तो ऐसे रहूँ, बट आप लोगों को तो बताया जा सकता है भाई बहनों कि भाई ज्वाइन करो और उनको बताओ। सपोज आप ज्वाइन करके एग्जाम्पल के तौर पे भाजपा ज्वाइन कर जाते हैं आप, भाई इलेक्ट्रल बॉन्ड्स हैं, पैसा है, पैसा देंगे भी, इनका IT cell तो मेरे को लग रहा है बहुत वैकेंसीज हैं अब, मतलब बीजेपी वाले तो are losing the narrative like anything, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि इनको वैकेंसी खोल देनी चाहिए। तो अगर आप वहाँ जाएंगे तो आप बताएंगे कि यार अब ये वाली बातें नहीं करते, अब हम ये वाली बातें करेंगे, ऐसे नहीं करते, ये पुराना what have got us here will not take us here, ये एक सरल चीज़ है। तो बीजेपी वालों को भी बता रहा हूँ, भी बच्चों को बताओ, बुलाओ, हमारे चैनल के जो शिष्य हैं Guruji From Gurugram के, अप्लाई करें भैया, आओ।
क्योंकि मैं हर वीडियो में आप सटल वे में देख चुके होंगे या देखेंगे, बीजेपी को भी सलाह दे दूंगा, कांग्रेस को भी दे दूंगा, इसकी भी तारीफ, इसको बुरा, किसी को भी बुरा अच्छा बनाया जा सकता है। ये जीवन का सत्य है, कोई एब्सोल्यूट सत्य नहीं है। ये मत सोच लेना कि अगर बीजेपी और ये थोड़े शीर्ष नेता और ये सब चीज़ें गड़बड़ हो रही हैं तो बेटा ये तो बिल्कुल पकवान लेके बैठे हैं और यहाँ है। नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। एब्सोल्यूट सच कुछ नहीं है, एब्सोल्यूट बस it is like people have to be very very intelligent in asking questions. नेता का फोकस जहां डालोगे और जहां वोट बैंक दिखेगा वो वहां भाग जाएगा। तो सत्ता पक्ष को टाइट करना होता है, पर ऐसा नहीं कि जो विपक्ष है ये सत्ता में नहीं है किसी स्टेट्स में, ये भी कई स्टेट्स में सत्ता में है, वहाँ पे भी इनने क्या कम रायते फैला रखे हैं। ऐसा ऐसा हो गया कि ये खराब, ब्लैक वाइट तो कुछ भी नहीं है। तो you can afford to join any anybody. मैं यहाँ ट्रेनिंग फ्री की दे रहा हूँ एंड तुम उनके लिए ट्विटर, कोई भी लॉजिकल, अगर तुम मतलब मैं लॉजिकल बातें दोनों तरफ की करता हूँ, तो उठाओ उस चीज़ को और पैसे कमाओ। सिटीजन जर्नलिज्म मैं कर रहा हूँ, आप असली जर्नलिज्म मेरा सहारा लेके लिखना शुरू करो और बोलो, पैसे मिलते हैं नैरेटिव के लिए, और जेन्युइन नैरेटिव बनाओ और बोलो भी मैं तो अच्छा काम करूँगा। और अगर ना करने को मिले थोड़े दिन बाद तो यार इतनी पॉलिटिकल पार्टी हैं, सबके स्वाद ले लो। मैं कितने लोगों को जानता हूँ जो आम आदमी पार्टी में भी काम कर रहे हैं, कांग्रेस में भी करते हैं, बीजेपी में भी करते हैं, तृणमूल, कितने नेता खुद हैं, कितने प्रशांत किशोर जी को देख लो। तो ये एक पॉलिटिक्स एक प्रोफेशन है। जैसे वो गोदी मीडिया वाले कुछ, ये राहुल गांधी राजनीति, अरे राजनीति तो करेगा राहुल गांधी जी और क्या क्रिकेट खेलेगा मतलब। <laughs> ये अब इस तरह उसको बोल दो तो मजा भी आता है। और अगर मान लो ये कांग्रेस वाले और ये उठा ले, ठीक है, और इनको पता चल जाए कि यार इस तरह बात करी भी जाती है, इतनी सीधी सीधी सच बात, फिर राहुल गांधी जी हर चीज़ में राजनीति करेंगे, क्योंकि जैसे डॉक्टर हर चीज़ में डॉक्टरी करेगा, चार्टर्ड अकाउंट हर चीज़ में चार्टर्ड अकाउंटरी करेगा, ऐसे ही तो होगा और क्या होगा। हर आदमी अपने हिसाब से ही बात करेगा और अपना ही काम धंधा करेगा, यही काम है। और अच्छे पॉलिटिशियन बनते जा रहे हैं, कोई अच्छा पॉलिटिशियन बन रहा है तो बोल रहे हो तुम राजनीति करोगे तो क्या करें, वो घूमी घूमी करते थे तब आपने छोड़ा नहीं उनको, और शीर्ष नेता घूमी घूमी करते हैं तो मतलब ये घूमी घूमी ठीक, वो घूम, क्या यार क्या मतलब है, मतलब वो, वो जैसे you know थोड़ा बर्न करना और मज़ा भी आ, आता है इन चीज़ों का। रिजल्ट निकले चार जून को, उससे पहले बोल रहे थे दो जून को कि वो राहुल जी तो इटली जाएंगे, देख लेना इटली जाएंगे। इटली राहुल जी तो नहीं गए, <laughs> कौन इटली गया उसके बाद बताना, कमेंट सेक्शन में बताना। तो अब ऐसे करके बात कर लो, ठीक है, तो बस मजे ले लो जिसके ले सकते हैं। वो अलग बात हो रखी है कि आजकल मतलब बीजेपी का समय बेचारा कुछ ऐसा चल रहा है कि उनके मजे ज़्यादा लिए जा रहे हैं, पर वो तो समय तो पहिया है जी, पलटता है, कभी इनके लिए जाके कभी इनके। तो मैं ये कह रहा हूँ you can always be in this domain, you can make money, there is serious opportunity, काम सिखा दिया जाएगा आपको और आप अपनी एथिक्स के साथ काम कर सकते हो।
कि कंप्रोमाइज़ करने की ज़रूरत नहीं। आप बोलो यार मैं तो ये ऐसे ऐसे बात करूंगा, मैं इस तरह की ही करूंगा, और अगर मैं मेरे, मेरे को कोई दूसरा वाला कर रहा तो मैं गुस्सा नहीं होऊंगा, मैं हाँ ठीक है, पर ये इस चीज़ का जवाब दे, नहीं बट वो सब ठीक है, अनएम्प्लॉयमेंट नहीं वो सब ठीक है, वो उस टाइम क्या हुआ, मैं क्या उस टाइम पाप हुआ, अब बता <laughs> 2024 बता अनएम्प्लॉयमेंट नहीं, पर 1975 में और पर कश्मीरी पंडितों के साथ तो बहुत ही हाँ गलत हुआ, चलो अब बात करते हैं अनएम्प्लॉयमेंट, पर उसका क्या मुझे नहीं पता। अनएम्प्लॉयमेंट हर चीज में वो बंदा भाग जाता है, पर ऐसा ना हो जाए, ऐसा हो गया, अब उन्नीस सौ सैंतालीस पार्टीशन कैसे, अब पार्टीशन चेंज कैसे करते, अब हम जाके कैसे करें। Kashmiri Pandits was a big thing of the failure of government of India. Today the government should not fail, today the government should be in power. तो गवर्नमेंट की बात करते हैं, why should we just say Kashmiri Pandit का जो भी पिक्चर विक्चर बनी है कश्मीर फाइल, इनने कैसे कर दिया। अरे अगर इस देश में कभी भी किसी के साथ भी गलत होता है तो लॉ एंड ऑर्डर का कंट्रोल तो स्टेट एंड सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ ही है ना। उस टाइम पे किसकी सरकार थी, वो ब्लेम करने के लिए सबसे ज़्यादा है, क्योंकि अगर इफ लॉ एंड ऑर्डर को आप गिरा दो तो कोई भी कुछ भी कर लेगा। अब उसको जाके दोष देते रहोगे आप कि नहीं ये तो इसने करा, तो भैया लॉ एंड ऑर्डर किधर था, देश में कॉन्स्टिट्यूशन किधर था, संविधान किधर था, तो उसको भी तो लपेटे में लो ना। किसकी पार्टी थी, कौन थी, क्या था, किसने था, किसने किसको सपोर्ट कर रखा था, क्या टाइम्स थे, होम मिनिस्टर कौन था, कौन कैसे किस तरह करके था, तो वो पूरी चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि सूट नहीं करती पूरी चर्चा करनी। सूट करता है सिर्फ ये करना कि इन लोगों ने ऐसे कर दिया, हाँ तो वो गलत कर दिया, गलत कर दिया, फिर अब तुम क्या करना चाहते हो, अब हम भी ऐसे। This is how they will entrap you. इस पे अलग से एक वीडियो बनना जाएगा, how they will entrap you. बातों में हमेशा फंसाएंगे, कुछ भी पूछ लो, राहुल जी उधर गए, बट राहुल जी वेस्ट बंगाल क्यों नहीं गए? अरे वहां भी चला जाएगा। वेस्ट बंगाल इसलिए नहीं गया राहुल जी क्योंकि वहां तृणमूल कांग्रेस की सरकार है, वहां कुछ भी गलत हो तो मोदी जी एम्बेरस नहीं होंगे, और राहुल जी का काम मोदी जी को एम्बेरस करना है, इसलिए वो नहीं गए। ये सत्य है। हाँ तो ये किसने कहा कि बंगाल में कुछ गलत नहीं होता, पर नहीं गए। हाँ तो मैं ये, हाँ तो बस तू ये बोल, सवाल तेरे को सच रिप्लाई मिल गया ना। वो उन राहुल जी का काम है मोदी जी को एम्बेरस करना, जहां भी एम्बेरस कर सकते हैं वो करेंगे। अब तुम्हें किसने रोका हुआ है, तुम भी यही काम करो, तुम करते भी थे, अब तुमने छुट्टी पे जा रखे हो, भाजपा ही हो तुम, तुम भी करो, निकालो कुछ गड़बड़ है। तुम बैकफुट पे आके तुम सारी बाउंसर बाउंसर हेलमेट वेलमेट टूट रहे हैं। तो यहाँ पे पॉलिटिकल अवेयर आदमी जो मेरी चैनल से हो गया, आज गुरुजी का काम यही है। जैसे पुरानी एक स्टोरी देखी थी अमर चित्रकथा में कि एक गुरुजी ऐसे जा रहे थे, वो अपने शिष्य को बोल रहे थे और किसी तीसरे बच्चे ने सुन लिया कि जिसमें दिमाग है इस मरे हुए चूहे से टाइकून बन सकता है वो। फिर वो पूरी स्टोरी वॉज अबाउट that कि वो चूहा वो उठा के जाता है, फिर वो बिल्ली वाले को देता है, फिर उससे पैसे मिलते हैं, फिर वो ऐसे ऐसे करके एक स्टोरी थी। तो हमारा, हम तो भी ज्योतिष हैं, एस्ट्रोलॉजर हैं, हमारा तो ज्योत जगाना है ईश्वर की कि भैया बहुत यहाँ पे है। You can be a very ethical nice person and be a consultant and yet control the narrative in favour of whomever you are working. Today I don't work for anybody as a disclaimer, but इसमें पैसा है, I can work, बहुत ऑफर रहते हैं, पर अपने को तो मज़े दोनों तरफ के लेने हैं। फिर जब एक के पैसे ले लेते हो तो फिर दिक्कत हो जाती है दूसरे के, मतलब उसको, उसको कुछ नहीं कह सकते ज़्यादा, प्राइवेटली बोल सकते हो उसको, लेकिन पब्लिकली नहीं बोल सकते। पर then there are lot of people जो पब्लिकली आते ही नहीं मेरे भाई, वो बैक एंड पे ही काम कर रहे हैं एंड उनकी कदर ज़्यादा है। पॉलिटिकल पार्टी में पीपल विद ब्रेन्स जो है ना, उनकी कदर ज़्यादा है। अदरवाइज तो भैया बारह करोड़ कार्यकर्ता लेके बैठी हैं बढ़िया पार्टी, इस पार्टी के चौदह पंद्रह करोड़ कार्यकर्ता, वो भी पाँच करोड़ सात करोड़ लेके बैठी है। तुम क्या सोचते हो सबकी वैल्यू है? वैल्यू उसकी है जो सोच सकता है। एंड मैं आज ये बोल रहा हूँ कि जो अभी मैंने को दिखा है एंड I have realised कि यार ऐसी तो कोई ग्रेट सोच नहीं है इनकी जो अपने पर भारी बने रहते हैं, यहाँ बने रहते हैं, इतनी नॉलेज नहीं है यार इनकी, क्योंकि अब ये जितने ऊपर पावरफुल बन गए, ये ज़मीन से जुड़े हुए नेता नहीं रहे, हो क्या रहा है पता ही नहीं इन्हें। आज के दिन कॉलेज में क्या हो रहा है, यंगस्टर क्या स्ट्रगल कर रहा है, वो यंगस्टर को ज़्यादा पता होगा, प्रोफेसर को भी पता हो सकता है क्योंकि रोज़ आता जाता है, लेक्चरर को पता हो सकता है, लेकिन एक अधिकारी जो बिजली महकमे में एक पोजीशन पे बैठा है और वो उसको नहीं पता कॉलेजों में क्या होता है, उसको कोई अवेयर नहीं है। तो that's what I am saying, politicians need politically aware youngsters, क्योंकि वोट आपका है, इन्फ्लुएंस भी आप जल्दी होते हो। यार बुजुर्गों को इन्फ्लुएंस करना आसान नहीं है ना जी, हम तो ये संस्कारी पार्टी है, नहीं हमने तो ये बुजुर्ग को इन्फ्लुएंस नहीं कर सकते आप। बहुत ज़्यादा एक लेवल पे पहुंचे लोगों के इन्फ्लुएंस यंगस्टर होता है, और यंगस्टर को यंगस्टर ज़्यादा कर सकता है क्योंकि उसको उसका पता है। तो चीज़ें सीखो यहाँ से। एक जॉब अपॉर्चुनिटी की बात कर रहा हूँ, उसको आपको कैसा लगा बताएं, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल की मेंबरशिप भी ले लें। Thank you very much.